जय हिंद दोस्तों, मैं उपेंद्र कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी का अपना चैनल UK Tutorial में। और आज हम लोग पढ़ेंगे भारतीय इतिहास, जिसमें मेरा टॉपिक होगा aadhunik Bharat से संबंधित क्षेत्रीय राज्य में पंजाब एवं मैसूर। ये सारे प्रश्न जो हैं दोस्तों हमने ghatna chakra के बुक से लिया है। तो इससे पहले हमने ghatna chakra का जो aadhunik Bharat शुरू किए हैं दोस्तों, उससे कुछ वीडियो बनाए हैं, उसको आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगा, वहाँ से देखिए। और आपकी जितने भी टॉपिक दिए हुए हैं सभी को बारी बारी से कवर करेंगे ताकि आपकी तैयारी अच्छे से हो सके। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि रणजीत सिंह के राज्य में सम्मिलित था। ऑप्शन ए में कह रहा है दिल्ली, बी में हो जाएगा काबुल, सी में हो जाएगा मकराना और डी में हो जाएगा श्रीनगर। तो इसका आंसर राइट हो जाएगा दोस्तों श्रीनगर, यानी रणजीत सिंह के राज्य में श्रीनगर शामिल था। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं, व्याख्या से आपका और क्लियर हो जाएगा। व्याख्या में कह रहा है दोस्तों कि रणजीत सिंह का जो जन्म है वो तेरह नवंबर सत्रह सौ अस्सी को सुकरचलिया मिसल के मुखिया महासिंह के घर में हुआ था। तो ये भी ध्यान रखिएगा कि इनका जन्म जो है वो सुकरचलिया मिसल में हुआ था। महाराजा रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच जो है वो पच्चीस अप्रैल अठारह सौ नौ को अमृतसर की संधि हुई। तो ये संधि भी प्रश्न पूछा जाता है कि रणजीत सिंह और अंग्रेजों के बीच संधि कब हुई थी, तो ये हो जाएगा अठारह सौ नौ में हुई थी। संधि का तत्कालिक प्रभाव यह हुआ कि रणजीत सिंह का सतलज पार के सिख राजाओं के ऊपर प्रभुत्व जमाने का सपना जो है वो टूट गया। परंतु दूसरी ओर जैसा कनिंघम ने कहा कि रणजीत सिंह को पश्चिम दिशा में प्रसार करने की खुली छूट मिल गई। उसने अठारह सौ अठारह ईस्वी में मुल्तान को जीता और अठारह सौ उन्नीस ईस्वी में कश्मीर और अठारह सौ चौंतीस ईस्वी में पेशावर को जीत लिया। इस पर प्रश्नगत विकल्पों में श्रीनगर जो है वो रणजीत सिंह के राज्य में सम्मिलित था। तो इस तरह से आपकी व्याख्या दिया है दोस्तों। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि रणजीत सिंह किस मिसल से संबंधित थे। ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों सुकरचलिया मिसल से, बी में कह रहा है कि संधवालिया से, सी में कह रहा है कि अहुलवालिया से और डी कह रहा है कि रामगढ़लिया से। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो आपको पता होगा कि रणजीत सिंह जो है वो सुकरचलिया मिसल से संबंधित थे। तो यहाँ पर इसका आंसर ए राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी थी। ऑप्शन ए में कह रहा है अमृतसर, बी में हो जाएगा पटियाला, सी में हो जाएगा लाहौर और डी हो जाएगा कपूरथला। तो महाराजा रणजीत सिंह राज्य की जो राजधानी थी वो हो जाएगा लाहौर हो जाएगा। इसका आंसर यहाँ पर सी राइट है। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है दोस्तों कि सत्रह सौ अंठानवे ईस्वी में अफगानिस्तान के शासक जमान शाह ने पंजाब पर आक्रमण किया था। वापस जाते समय उसकी तोपें जो है चिनाब नदी पर गिर गई और रणजीत सिंह ने इन्हें निकलवा कर वापस भेजवा दिया। यानी कि देखें तो अफगान के जो शासक थे जमान शाह ने दोस्तों वो पंजाब पर आक्रमण किया और उसी दौरान जो है जब वापस लौट रहे थे तो जाते समय चिनाब नदी पर उनका तोप गिर गया था, जिसे रणजीत सिंह ने उन्हें तोप को बाहर निकलवाया और वापस भेजा। उसे सेवा के बदले जमान शाह ने उसे लाहौर पर अधिकार करने की अनुमति दे दी।
यानी कि अफगानिस्तान के जो शासक थे जमान शाह ने रणजीत सिंह से प्रभावित हुए और उनको बोले कि लाहौर पर आप अपना कब्जा जमा सकते हैं। इसे देखते हुए सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में रणजीत सिंह ने तत्काल लाहौर पर अधिकार कर लिया तथा उसे अपनी राजधानी बनाया। तो इसको ध्यान में रखना है कि महाराजा रणजीत सिंह के राज्य की राजधानी कहाँ थी? लाहौर, जो अभी पाकिस्तान में है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगला प्रश्न में। अगला प्रश्न कह रहा है कि रणजीत सिंह ने सुप्रसिद्ध कोहिनूर हीरा प्राप्त किया था। ऑप्शन ए में कह रहा है दोस्तों कि शाह शुजा से, बी में कह रहा है कि जमान शाह से, सी कह रहा है कि दोस्त मोहम्मद से और डी कह रहा है कि शेर अली से। तो यहाँ पर अगर देखें दोस्तों तो इन्होंने जो रणजीत सिंह जी ने जो कोहिनूर हीरा है वो प्राप्त किया था किसे, तो हो जाएगा शाह शुजा से किया था। इसका आंसर यहाँ पर ए राइट हो जाएगा। ये कोहिनूर हीरा की एक अलग ही कहानी है दोस्तों, इसको पढ़िएगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। फिलहाल हम इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है दोस्तों कि पंजाब अहमद शाह अब्दाली के साम्राज्य का भाग था उस समय, परंतु सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में उसकी मृत्यु के पश्चात मुल्तान, कश्मीर इत्यादि कुछ छोटे छोटे भागों को छोड़कर शेष भागों पर सिख मिसलों का अधिकार हो गया था। उधर अफगानों ने आंतरिक झगड़ों के कारण रणजीत सिंह को अपनी स्थिति सुदृढ़ करने का अवसर मिल गया और अठारह सौ ईस्वी में अहमद शाह अब्दाली का जो पुत्र था वो शाह शुजा काबुल की गद्दी पर बैठा, परंतु उसे भाई जो था वो शाह मोहम्मद ने शक्तिशाली तथा बरकजई सरदारों तथा फतेह खां और दोस्त मोहम्मद की सहायता से उसे 1809 ईस्वी में विस्थापित कर दिया तथा स्वयं कश्मीर और पेशावर पर अधिकार कर लिया। इसी अवसर पर शाह शुजा ने क्या किया कि काबुल की राज्य प्राप्त करने के लिए रणजीत सिंह से सहायता मांगी तथा उन्हें कोहिनूर हीरा जो है वो भेंट प्रदान किया। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो एक कहानी थी, ये अहमद शाह जो अब्दाली थे उसका पुत्र था शाह शुजा, और शाह शुजा पर देखिए दोस्तों ये काबुल की गद्दी पर बैठा, लेकिन उसके कुछ जो भाई थे उसको उस गद्दी से हटा दिए। हटाने के बाद वो क्या होता है कि शाह शुजा जो था वो काबुल आ जाता है और काबुल पर देखिए दोस्तों तो रणजीत सिंह से जो है सहायता मांगते हैं कि रणजीत सिंह जी आप मुझे सहायता कीजिए, और सहायता मांगते हैं तो बदले में जो उनको उपहार के रूप में कोहिनूर हीरा भेंट कर देते हैं। तो कोहिनूर हीरा जो है वो शाह शुजा से रणजीत सिंह जी को प्राप्त होता है। अगले प्रश्न में देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। अगला प्रश्न कर रहा है दोस्तों कि निम्नलिखित में से किसने कहा था ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सब धर्मों का एक निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंख की रोशनी ले ली। ऑप्शन ए में कह रहा है दोस्तों महाराजा रणजीत सिंह, बी में कह रहा है महाराजा शेर सिंह, सी में कह रहा है महाराजा Dilip Singh और डी कह रहा है उपयुक्त में से कोई नहीं।
तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो आंसर इसका हो जाएगा ए राइट हो जाएगा महाराणा रंजीत सिंह। महाराजा जो रंजीत सिंह थे उन्होंने कहा था ईश्वर की इच्छा है कि मैं सब धर्मों के एक समान निगाह से देखूं, इसलिए उसने दूसरी आंखों को रोशनी को ही ले ली। एक ये कहा था आपका रणजीत सिंह जी ने कहा था। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में करा दोस्तों कि रणजीत सिंह का जन्म जो है वो आपको पता होगा कि 13 नवंबर 1780 को सुकरचलिया मिशन के मुखिया महासिंह के घर में हुआ था। वो 12 वर्ष के ही थे तो उनके पिता का स्वर्गवास हो गया था। इसके बाद देखिए दोस्तों तो सत्रह सौ बानवे से संतानवे ईस्वी तक एक प्रतिशासक परिषद यानी कि काउंसिल ऑफ रीजेंसी, इसमें इनकी माता सास दीवान तथा लखपत राय थे, ने शासन कार्य चलाया। इसके बाद देखिए दोस्तों तो सत्रह सौ संतानवे ईस्वी में उन्होंने समस्त कार्यभार स्वयं संभाल लिया और रणजीत सिंह जी लाहौर पर सत्रह सौ निन्यानवे में और अमृतसर पर अठारह सौ पाँच ईस्वी में तथा फरीदकोट, मालेर तथा कोटला और अम्बाला पर अठारह सौ आठ ईस्वी में विजय प्राप्त की। रणजीत सिंह एक योग्य शासक थे जिन्होंने कहा था कि ईश्वर की इच्छा थी कि मैं सभी धर्मों को एक निगाह से देखूं, इसलिए उसे दूसरी आंख की ही रोशनी ले ली। इस तरह से इसका बयान था जिन्होंने व्यंग दिया था, उसी को क्वेश्चन है। अगला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। अगला प्रश्न है कि महाराजा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी थे। ऑप्शन ए में कह रहा है कि हरि सिंह नलवा, बी में हो जाएगा खड़क सिंह, सी में हो जाएगा दोस्तों शेर सिंह और डी करा के ननिहाल सिंह। इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों राइट हो जाएगा खड़क सिंह। महाराजा रणजीत सिंह के उत्तराधिकारी थे खड़क सिंह। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कहा दोस्तों कि अठारह सौ उनचालीस ईस्वी में रणजीत सिंह की मृत्यु के बाद उसका जो पुत्र था वो खड़क सिंह ही सिंहासन पर बैठा था। अगला प्रश्न है कि सिख राज्य का अंतिम राजा कौन था? ऑप्शन ए में हो जाएगा खड़क सिंह, बी में हो जाएगा शेर सिंह, सी ऑप्शन का है कि नौ निहाल सिंह और डी का है कि Dilip Singh. तो सिख राज्य के अंतिम जो राजा थे वो आपके Dilip Singh जी थे। आंसर यहाँ पर डी राइट हो जाएगा। यहाँ पर साफ साफ कह रहा दोस्तों कि महाराजा जो थे Dilip Singh सिख साम्राज्य के अंतिम शासक थे। उन्होंने 1843 से अठारह सौ उनचास ईस्वी तक शासन किया और अठारह सौ उनचास ईस्वी में आपको पता होगा कि लॉर्ड डलहौजी आते हैं और लॉर्ड डलहौजी के कारण देखें तो सब पंजाब वगैरह सिख वगैरह राज्यों को अपने अंदर विलय कर लेता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, पंजाब के पूर्व महाराजा Dilip Singh के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सत्य है? ऑप्शन ए में कह रहा है दोस्तों कि 23 अक्टूबर अठारह सौ तिरानवे को उनका निधन पेरिस में हुआ। बी में कह रहा है दोस्तों कि नासिक में उनकी अंत्येष्टि हुई। सी में कह रहा है कि उन्होंने कभी भी सिख धर्म नहीं छोड़ा था। डी कह रहा है कि वह कभी भी रूस नहीं गए थे। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों तो पूर्व के जो महाराजा थे Dilip Singh के विषय में अगर देखें तो कौन सा कथन सत्य हो जाएगा, तो आपका एक कथन जो है वो बिल्कुल सत्य हो जाएगा। इनका जो निधन था वो पेरिस में हुआ था, जो फ्रांस की राजधानी पेरिस है वहीं पर अठारह सौ तिरानवे ईस्वी में इनकी मृत्यु हुई थी। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं।
पंजाब के पूर्व महाराजा Dilip Singh का जन्म जो है वो 22 या कुछ स्रोतों के अनुसार देखें तो 23 अक्टूबर को माना जाता है, यानी 22 और 23 अक्टूबर को माना जाता है। अठारह सौ तिरानवे के पेरिस फ्रांस में हो गया था। तो इसको ध्यान में रखें कि इनका मृत्यु कहाँ हुआ था, क्योंकि देश से बाहर यानी पेरिस फ्रांस में हुआ था, इस चलते प्रश्न बनने की संभावना है। शेष सभी कथन जो है वो गलत हैं। Dilip Singh ने सिख धर्म छोड़कर ईसाई धर्म को अपनाया था और उन्होंने रूस की यात्रा भी की थी, इसलिए अंत्येष्टि इंग्लैंड में ही हुई थी। तो इसको भी थोड़ा सा ध्यान में रखने की ज़रूरत है, यानी कि उनके अंत्येष्टि जो हुई थी वो कहाँ हुई थी दोस्तों, तो इंग्लैंड में हुई थी। आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि सिख साम्राज्य का अंतिम शासक था। ऑप्शन ए में कह रहा है कि Dilip Singh, बी में हो जाएगा नैनिहाल सिंह, सी में कह रहा है कि रणजीत सिंह और डी में कह रहा है कि शेर सिंह। तो सिख साम्राज्य का अंतिम जो शासक था वो हो जाएगा आपका Dilip Singh था। यहाँ पर इसका आंसर ए राइट हो जाएगा। आइए व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में करा दोस्तों कि पंजाब के सिख साम्राज्य के अंतिम शासक Dilip Singh थे, जो अठारह सौ उनचास ईस्वी में द्वितीय आंग्ल सिख युद्ध की समाप्ति पर अंग्रेजों द्वारा पंजाब का विलय कर लिया गया तथा Dilip Singh को पेंशन देकर बाद में ब्रिटेन भेज दिया गया। और ब्रिटेन भी गए थे तब उसी दौरान वो जाते हैं आपका पेरिस और वहीं पर उनका निधन हो जाता है। लेकिन अंतिम संस्कार जो है अंत्येष्टि कहाँ होती है दोस्तों, ये होती है आपका इंग्लैंड में होती है। अगला प्रश्न दोस्तों कि पंजाब के विलय के पश्चात पंजाब प्रशासन करने के लिए निम्नलिखित में से कौन तीन की परिषद का सदस्य नहीं था? यानी कि देखिए दोस्तों, तो क्वेश्चन ये कर रहा है कि पंजाब का जब विलय कर दिया गया तो वहाँ पर शासन चलाने के लिए तीन की परिषद बनाई गई, तीन सदस्यों की परिषद बनाई गई थी, उसमें कौन सा सदस्य ये चारों ऑप्शन में से नहीं थे। तो यहाँ पर अगर देखिए दोस्तों तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए में कह रहा है कि एच एम इलियट, बी में कह रहा है कि सर हेनरी लॉरेंस, सी में कह रहा है कि जॉन लॉरेंस और डी में कह रहा है रॉबर्ट मॉन्टगोमरी। तो इस तरह से देखिए दोस्तों तो ए और डी आंसर राइट होगा, यानी कि दो आंसर यहाँ पर हो जाएगा दोस्तों कि ए भी नहीं थे और माउंटगोमरी भी नहीं थे, यानी एच एम इटलीस और माउंटगोमरी जो थे यानी रॉबर्ट माउंटगोमरी ये भी आपके सदस्य जो हैं वो नहीं थे। बाकी जो जॉन लॉरेंस हो गए और सर हेनरी लॉरेंस जो है ये सदस्य के रूप में काम कर रहे थे। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में कह रहा है कि पंजाब के ब्रिटिश साम्राज्य में विलय के बाद लॉर्ड डलहौजी ने अठारह सौ उनचास ईस्वी में पंजाब पर शासन करने के लिए तीन लोगों की एक परिषद का गठन किया था, जिसमें सर हेनरी लॉरेंस इसके अध्यक्ष थे तथा जॉन लॉरेंस जो हैं और चार्ल्स ग्रेनिवल मानसेन को सदस्य के रूप में नियुक्त किया गया था। तो याद रखिएगा जो डलहौजी ने पंजाब में शासन स्थापित करने के लिए तीन परिषद का गठन किया था, जिसमें सर हेनरी लॉरेंस अध्यक्ष थे और जॉन लॉरेंस और चार्ल्स ग्रेनविल मानसेन जो है ये सदस्य के रूप में कार्य कर रहे थे, जबकि एच एम इलियट तथा रॉबर्ट मॉन्टगोमरी इस परिषद के सदस्य नहीं थे।
आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध जो सत्रह सौ छियासठ कहीं कहीं सड़सठ देता है दोस्तों, तो सत्रह सौ छियासठ से उनहत्तर में कौन विजयी हुआ था? यानी प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध में कौन विजयी हुआ? ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों अंग्रेज, बी में हो जाएगा हैदर अली, सी में हो जाएगा मराठा और डी में हो जाएगा हैदराबाद के निजाम। तो आपको यहाँ पता होगा दोस्तों कि प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध में हैदर अली की जीत हुई थी। तो यहाँ पर इसका आंसर बी राइट हो जाएगा। आइए इसकी व्याख्या को देखते हैं दोस्तों, तब व्याख्या से आपका और क्लियर हो जाएगा कि प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध हुआ था सत्रह सौ छियासठ, कहीं कहीं सड़सठ देता था, छियासठ सड़सठ से लेकर के उनहत्तर यानी दो सालों तक चला था। अंग्रेज और हैदर अली के मध्य हुआ था। निजाम मराठे एवं अंग्रेज हैदर अली के विरुद्ध एक त्रिगुट संधि में सम्मिलित हुए थे। इसको ध्यान में रखना है कि निजाम, मराठे और अंग्रेज जो थे एक साथ लड़े थे, यानी त्रिगुट जो है इसके विरुद्ध में लड़े थे। हैदर ने अपनी कूटनीतिक तथा सूझबूझ से इस त्रिगुट को भंग करने का प्रयास किया तथा उसने मराठों को धन देकर और निजाम को प्रदेश का प्रलोभन देकर अपनी ओर मिला लिया और फिर कर्नाटक पर आक्रमण किया। अंग्रेजों की प्रारंभिक सफलता के सफलता के कारण निजाम ने पुनः अंग्रेजों की ओर चला गया और हैदर अली ने उत्सुकतापूर्वक लड़ते हुए सत्रह सौ अड़सठ ईस्वी में मंगलोर पर अधिकार कर लिया और मार्च सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में उनकी सेनाएँ मद्रास तक जा पहुँची। अंग्रेजों ने विवशता में हैदर अली की शर्तों पर चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को मद्रास की संधि की। इसको भी थोड़ा सा ध्यान में पूछा जाता है दोस्तों कि प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध में कौन सी संधि के साथ समाप्त हुआ था, तो इसको ध्यान रखना है मद्रास की संधि के साथ समाप्त हुआ था, जिसमें हैदर अली की जीत हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न का है कि ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टो नोवो के युद्ध में हराया था। क्वेश्चन फिर से रिपीट कर दे रहा हूँ दोस्तों कि ब्रिटिश जनरल जिसने हैदर अली को पोर्टो नोवो के युद्ध में हराया। ऑप्शन ए में हो जाएगा कैप्टन पॉपहेम, बी में हो जाएगा सर आरकुट और सी में करेगा सर हेक्टर मुनरो और डी में हो जाएगा जनरल गोल्डार्ड। तो इस तरह से देखिए दोस्तों, तो किसने हराया था, तो सर आर्यकुट ने हराया था। इसका आंसर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। चलिए व्याख्या को देखते हैं। सत्रह सौ इक्यासी ईस्वी में हैदर अली का सामना अंग्रेज जनरल आयरकुट से हुआ, जिसने पोर्टो नोवो के युद्ध जो एक जुलाई सत्रह सौ इक्यासी में हैदर अली को परास्त होना पड़ा था। तो ये भी याद रखिएगा कि जो पोर्टो नोवो का युद्ध जो हुआ था वो हुआ था एक जुलाई सत्रह सौ इक्यासी को हुआ था। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि tipu sultan ने अपनी राजधानी बनाई। ऑप्शन ए में हो जाएगा श्रीरंगपट्टनम को, बी में हो जाएगा Mysore में और सी में हो जाएगा दोस्तों मंगलोर में और डी में हो जाएगा कोयम्बटूर में। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, तो tipu sultan ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी, तो हो जाएगा श्रीरंगपट्टनम में बनाई थी। तो यहाँ पर इसका आंसर ए राइट हो जाएगा।
tipu sultan ने श्रीरंगपट्टनम में अपनी राजधानी बनाई तथा यहाँ जहाँ जेकोबियन क्लब की स्थापना की और उसका सदस्य भी बना। यानी कि देखिए दोस्तों, तो जेकोबिन क्लब जो है, आप फ्रांस पढ़ेंगे दोस्तों फ्रांस की क्रांति के बारे में, तो उसमें एक जेकोबिन क्लब चलता था, तो उसके सदस्य भी जो हैं अब tipu sultan इंडिया में रहते हुए यानी Mysore में रहते हुए उन्होंने इसका सदस्य बनाया था। और एक देखें तो स्वतंत्रता का एक वृक्ष भी लगाया था। जो आप इसके इतिहास को पढ़ेंगे तो आपको वहाँ और अच्छे से जानकारी मिलेगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित भारतीय शासकों में से कौन था जिसने विदेशों में आधुनिक पद्धति से दूतावास स्थापित किए थे? ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों हैदर अली, बी में हो जाएगा मीर कासिम, सी में कराएगा शाह आलम द्वितीय और डी कराएगा tipu sultan. तो इसका आंसर सही हो जाएगा दोस्तों tipu sultan. tipu sultan ने आधुनिक पद्धति से विदेशों में दूतावास स्थापित किए थे। तो यहाँ पर इसका आंसर डी राइट हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कर रहा है कि tipu sultan ने ब्रिटिश सेना को 1780 ईस्वी में हराया था हैदराबाद में, बी में कहा दोस्तों पोलीलूर में, सी करा के श्रीरंगपट्टनम में और डी करा के निजामाबाद में। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों tipu sultan ने ब्रिटिश सेना को 1780 ईस्वी में कहाँ हराया था? तो हो जाएगा पोलिलपुर में हराया था, यानी इसका आंसर बी राइट हो जाएगा पोलिलूर। इसकी व्याख्या में करा दोस्तों कि हैदर अली एवं tipu sultan ने मराठों तथा निजाम के साथ एक समझौता कर लिया और फ्रांसीसी सहायता का वचन ले लिया तथा कर्नाटक पर जुलाई 1780 में आक्रमण करके अकाट पर अधिकार कर लिया तथा तत्पश्चात टीपू ने हेक्टर मुनरो की सेना को पोलिलूर नामक स्थान पर हरा दिया था। तो इस तरह से देखें तो एक जो आपका हैदर अली और tipu sultan यानी दोनों बाप बेटे ने मिलकर मराठा निजामों को एक साथ मिला लिया, फ्रांसीसियों के अपना सहायता में ले लिया और उसके खिलाफ जो है फिर अंग्रेजों से लड़ाई लड़ा। उसमें अंग्रेज जो सेना थे वो आपका हेक्टर मुनरो उसको पेलीलूर के नामक स्थान पर हार का सामना करना पड़ा था। पोलली पोलीलूर, इसको ऐसे पढ़ लीजिए दोस्तों, पोलीलूर। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न करा कि अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की संधि किसके साथ की थी? ऑप्शन ए में हो जाएगा हैदर अली के साथ, बी में हो जाएगा डुप्ले के साथ, सी में हो जाएगा tipu sultan के साथ और डी में हो जाएगा दोस्तों नंदन राज के साथ। तो यहाँ पर अगर इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों अंग्रेजों ने श्रीरंगपट्टनम की जो संधि थी वो tipu sultan से की थी। आंसर इसका सी जो है वो राइट हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में करा गया तृतीय आंग्ल Mysore युद्ध जो आपका 1790 से बानवे का तक चला था, इसमें क्या हुआ था दोस्तों कि तृतीय आंग्ल Mysore युद्ध का आसान जो था यानी अवसान यानी उनको समापन जो था श्रीरंगपट्टनम की संधि जो मार्च सत्रह सौ बानवे ईस्वी में हुआ था, यानी कि इसके श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा तृतीय आंग्ल Mysore युद्ध समाप्त हुआ। तो डायरेक्ट प्रश्न पूछा जाता है, इसको ध्यान में रखिएगा। इस संधि में अंग्रेजों की ओर से कार्नवालिस तथा Mysore के tipu sultan शामिल थे। इसके अनुसार टीपू को अपने राज्य का लगभग आधा भाग अंग्रेजों को तथा उनके साथियों को देना था, यानी अंग्रेजों के साथ जो साथी थे उनको राज्य देना था और अपना आधा भाग को देना था, किसको, अंग्रेजों को और उनके साथियों को।
साथ ही युद्ध के हर्जाने के रूप में टीपू को तीन करोड़ रुपए अंग्रेजों को देना था। श्रीरंगपट्टनम की संधि में यह शामिल था कि जब तक टीपू तीन करोड़ रुपए नहीं देगा तब तक उसके दो पुत्र अंग्रेजों के कब्जे में रहेंगे। कॉर्नवालिस ने इस संधि के बाद यह टिप्पणी की थी कि हमने अपने शत्रु को प्रभावशाली ढंग से पंगु बना दिया, यानी पंगु बनाना दोस्तों यानी अपंग बना दिया तथा साथियों को भी शक्तिशाली नहीं बनने दिया। ये टिप्पणी किया था दोस्तों कॉर्नवालिस ने जब यहाँ पर देखें श्रीरंगपट्टनम की जो संधि हुई थी उसके तहत, यानी कि ये संधि देखें दोस्तों तो तृतीय आंग्ल Mysore युद्ध आपको पता होगा कि तृतीय आंग्ल Mysore युद्ध जो है आपके tipu sultan जी लड़े थे और द्वितीय आंग्ल Mysore युद्ध में उसके पिताजी हैदर अली की मृत्यु हो जाती है और तृतीय के युद्ध जो है आपके tipu sultan लड़ते हैं और चौथा युद्ध होता है यानी चौथा आंग्ल Mysore युद्ध, उसमें आपके वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं tipu sultan भी। तो एक बड़ा बाध्यकारी संधि था। और देखिएगा एनसीईआरटी बुक पढ़िएगा तो उसमें बाकायदे चित्र के साथ दिया हुआ है कि उसके बेटे को अंग्रेजों जो हैं वो ले जा रहे हैं। क्यों? क्योंकि तीन करोड़ रुपया जब तक नहीं देंगे तब तक उनके दोनों बच्चों को वापस नहीं किया जाएगा। अगला प्रश्न है दोस्तों कि tipu sultan अंग्रेजों के साथ युद्ध में कब मारे गए? ऑप्शन ए में हो जाएगा दोस्तों अठारह सौ सत्तावन में, बी में हो जाएगा दोस्तों सत्रह सौ निन्यानवे में, सी करा के सत्रह सौ तिरानवे में और डी करा दोस्तों सत्रह सौ उनहत्तर में। तो tipu sultan अंग्रेजों के साथ जो युद्ध हुआ उसमें देखिए दोस्तों तो जो चौथा युद्ध हुआ था उसमें मारे गए थे और चौथा युद्ध हुआ था सत्रह सौ निन्यानवे में, यानी बी आंसर राइट हो जाएगा। चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। व्याख्या में साफ करा दोस्तों कि tipu sultan चतुर्थ आंग्ल Mysore युद्ध जो सत्रह सौ निन्यानवे के दौरान अंग्रेजों के लड़ते हुए मारा गया था। तो इसका आंसर यहाँ पर बी राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न करा है कि निम्नलिखित में से कौन एक सुमेलित है, यानी कि चार में से देखिए दोस्तों तो तीन गलत है और एक ही आपका सही है, उसको चुनना है। ऑप्शन ए में करा दोस्तों कि प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध हैदर अली पराजित हुआ था, तो ये गलत हो जाएगा दोस्तों क्योंकि प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध में हैदर अली का जीत हुआ था, तो ये गलत हो जाएगा। दूसरा ऑप्शन कह रहा है दोस्तों कि द्वितीय आंग्ल Mysore युद्ध हैदर अली ने अंग्रेजों को पराजित किया, ये भी गलत है क्योंकि द्वितीय आंग्ल Mysore युद्ध में अंग्रेजों के विजय हुआ और tipu sultan के जो पिता थे हैदर अली उसकी मौत हो गई, यानी कि मारा गया। यहाँ पर देखो तीसरा कह रहा है दोस्तों कि तृतीय आंग्ल Mysore युद्ध tipu sultan युद्ध जीता और अपना भूभाग अंग्रेजों को नहीं दिया। तो अभी तुरंत पढ़े दोस्तों कि tipu sultan जो है तृतीय आंग्ल Mysore युद्ध में यहाँ पर देखें तो अपना राज्य का आधा भाग देना पड़ा था और साथ में तीन करोड़ रुपये भी देना पड़ा था और युद्ध वो हार गए थे। तो एक दो तीन तीनों कथन गलत हो जाएगा, यानी कि चौथा कथन अब सही ही होगा। यानी चतुर्थ आंग्ल Mysore युद्ध में टीपू पराजित हो गया और युद्ध के मध्य दिवंगत हुआ, यानी कि युद्ध में ही मारा गया। तो इस तरह से देखें तो चौथा ऑप्शन आपका सही हो जाएगा।
चलिए इसकी व्याख्या को देखते हैं। प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध जो हुआ था वो सत्रह सौ सड़सठ से उनहत्तर ईस्वी में हुआ। इस दौरान अंग्रेज गवर्नर वेरेस्ट था, जो युद्ध चार अप्रैल सत्रह सौ उनहत्तर को मद्रास के संधि के द्वारा समाप्त हुआ था। ये प्रश्न पूछा जाता है कि प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध किस संधि के द्वारा समाप्त हुआ, तो मद्रास के संधि के द्वारा समाप्त हुआ। द्वितीय आंग्ल Mysore युद्ध होता है दोस्तों सत्रह सौ अस्सी से लेकर चौरासी तक चला और इस दौरान अंग्रेज गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग थे और यह युद्ध जो है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में मंगलोर की संधि के द्वारा समाप्त हुआ। तो इसको याद रखिएगा दोस्तों, तो कि M M S, M M S यानी एम एस एम जो तो मैसेज होता है ना, एम एस एस जो, जो छोटा वीडियो होता है, इस तरह से उसको याद कर सकते हैं एम एम एस वीडियो। यानी कि पहले संधि मंगलोर की संधि, फिर देखिए दोस्तों तो आपका द्वितीय जो संधि होता है वो हो जाता है आपका मंगलोर की संधि, यानी एम एम एस। पहले में हो जाएगा मद्रास, फिर मंगलोर, और इसके बाद देखिए तो श्रीरंगपट्टनम की संधि। तो इस तरह से तीनों याद रखें कि एम एम एस तरह से आप याद रख सकते हैं। देखिए अब चलते हैं हम लोग तृतीय आंग्ल Mysore युद्ध में। तो ये हो जाएगा सत्रह सौ नब्बे से बानवे तक चला और इस दौरान जो है अंग्रेज गवर्नर जनरल लॉर्ड कॉर्नवालिस था और अंग्रेज के विरुद्ध सहायता के लिए tipu sultan ने तुर्की से सहायता प्राप्त करने का प्रयत्न किया और सत्रह सौ चौरासी पचासी ईस्वी में एक दूत जो है कस्तुतुनिया भेजा और सत्रह सौ सतासी ईस्वी में टीपू ने एक दूत मंडल फ्रांस भी भेजा था। यह युद्ध सत्रह सौ बानवे ईस्वी में श्रीरंगपट्टनम की संधि के द्वारा समाप्त हुआ। तो पहली संधि किसके द्वारा? मद्रास की संधि के द्वारा, दूसरी संधि मंगलोर की संधि के द्वारा और तीसरी संधि श्रीरंगपट्टनम के लिए एम एम एस। इस तरह से आप याद रखेंगे दोस्तों। अब आते हैं दोस्तों चौथा युद्ध। चौथा युद्ध में तो मारा ही गया, तो कोई यहाँ पर संधि नहीं होती है। चौथा आंग्ल Mysore युद्ध जो है सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में हुआ तथा इस दौरान अंग्रेज गवर्नर जनरल लॉर्ड वेल्जली थे, जो चार अप्रैल सत्रह सौ निन्यानवे को अंग्रेजी सेना ने श्रीरंगपट्टनम के दूत दुर्ग को जीत लिया और टीपू ने लड़ते लड़ते वीरगति को पाई और टीपू के कुल सदस्यों को वेलोर में कैद कर दिया गया। यानी टीपू के जितने भी अधिकारी थे और काम करने वाले जो सदस्य थे वो सभी को कैद करके वेलोर में इनको कैद करके रखा गया था। तो इस तरह से आप इसको याद करेंगे दोस्तों। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न का है कि सूची एक को सूची दो से सम्मिलित कीजिए और सूचियों में नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर को चुनिए। तो चलिए अब हम लोग कूट के माध्यम से इसको बनाना है कि कौन सा सही है। इलाहाबाद की संधि कब हुआ था दोस्तों? तो आपको पता होगा कि इलाहाबाद की जो संधि था वो हुआ था आपका सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ था, जो किसके द्वारा? लॉर्ड क्लाइव ने किया था। पहली संधि जो है आपके मुगल सम्राट के साथ और द्वितीय संधि जो है आपके अवध के निजाम के साथ हुआ था, जो आपके बक्सर युद्ध के बाद इन उनके संधि थोपी गई थी, जो इलाहाबाद के संधि के नाम से जाना जाता है। चौंसठ में युद्ध होता है और पैंसठ में संधि होती है। आगे है कि मंगलोर की संधि। मंगलोर की संधि कब हुआ था दोस्तों? तो ये हो जाएगा आपका सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुआ था।
सालबाई की संधि देखिए दोस्तों तो ये कब होता है? सालबाई की संधि जो है वो होता है सत्रह सौ बयासी ईस्वी में। और मद्रास की संधि हुआ था दोस्तों सत्रह सौ आपका उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। तो इस तरह से अगर मिलाएंगे दोस्तों तो आपका आंसर जो है आपका सी राइट हो जाएगा। यानी इलाहाबाद की संधि सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी में, मंगलोर की संधि जो हुआ था दोस्तों सत्रह सौ चौरासी में, सालबाई की सत्रह सौ बयासी ईस्वी में और मद्रास की संधि हुआ था सत्रह सौ आपका उनहत्तर में। चलिए आगे बढ़ते हैं और इसकी व्याख्या को देख लेते हैं। व्याख्या में करा दोस्तों कि इलाहाबाद की प्रथम संधि जो है अंग्रेज ने मुगल सम्राट शाह आलम द्वितीय के मध्य 12 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ ईस्वी को हुई थी, जबकि इलाहाबाद की द्वितीय संधि जो अंग्रेज और अवध के नवाब शुजाउद्दौला के बीच हुआ था, जो 16 अगस्त सत्रह सौ पैंसठ के हुई थी। इसके बाद करा दोस्तों कि मंगलोर की जो संधि है वो द्वितीय आंग्ल Mysore युद्ध यानी सत्रह सौ अस्सी और चौरासी के बीच चला था यह युद्ध के बाद देखें तो अंग्रेजों और tipu sultan के मध्य सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी। इसके बाद देखें दोस्तों तो सालबाई की संधि जो है ये प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ पचहत्तर से बयासी तक चला था के बीच महाजी सिंधिया के मध्यता यानी मध्यस्थता में अंग्रेजों और मराठों के मध्य सत्रह सौ बयासी ईस्वी में हुई थी। यानी सालबाई की संधि ध्यान रखना कि सत्रह सौ बयासी ईस्वी में हुई थी, जो अंग्रेजों और मराठों के बीच हुई थी। इसके बाद देखिए दोस्तों तो मद्रास की संधि जो है प्रथम आंग्ल Mysore युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ सड़सठ से सत्रह सौ उनहत्तर के बाद सत्रह सौ उनहत्तर ईस्वी में हैदर अली और अंग्रेजों के बीच हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है कि बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया। ऑप्शन ए में हो जाएगा माउंट आबू में, बी में हो जाएगा नैनीताल में, सी में हो जाएगा सरधना में और डी हो जाएगा कानपुर में। तो बेगम समरू ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण करवाया था, एक करवाया था दोस्तों सरधना में, यानी कि इसका आंसर यहाँ पर सी राइट हो जाएगा। इसकी व्याख्या को देखिए दोस्तों, व्याख्या में कहा कि बेगम समरू यानी सत्रह सौ पचास से लेकर अठारह सौ छत्तीस तक ने एक अति प्रसिद्ध चर्च का निर्माण मेरठ के निकट सरधना में कराया था। अगला प्रश्न है कि निम्न कथनों में कौन सा एक सही नहीं है। ऑप्शन ए में करा दोस्तों कि अली मर्दान खान ने बंगाल में राजस्व कृषि पद्धति प्रारंभ की। बी में कहा दोस्तों कि महाराजा रणजीत सिंह ने लाहौर में तोपों के निर्माण के लिए आधुनिक ढलाई खाने की स्थापित किए। सी में कहा है कि आमेर के सवाई जय सिंह ने यूक्लिड के रेखागणित के तत्वों को संस्कृत में अनुवाद कराया। डी कहा दोस्तों Mysore में tipu sultan ने श्रृंगेरी मंदिर में देवी शारदा के मूर्ति का निर्माण के लिए धन दिया। तो इसमें देखिए दोस्तों तो एक जो है वो गलत है, तो आपका ऑप्शन ए जो है ये गलत हो जाएगा, यानी कि अली मर्दान खान ने बंगाल में राजस्व कृषि पद्धति प्रारंभ की थी, जबकि ये यहाँ पर गलत हो जाएगा। बाकी देखिए दोस्तों तो आपका बी, सी और डी तीनों ऑप्शन सही है कि महाराजा रणजीत सिंह ने लाहौर में तोपों के निर्माण के लिए आधुनिक ढलाई खाने स्थापित किए। आमेर में सवाई जय सिंह ने यूक्लिड के रेखागणित तत्वों को संस्कृत में अनुवाद कराया। और डी में कह रहा है कि Mysore में tipu sultan ने श्रृंगेरी मंदिर में देवी शारदा की मूर्ति के लिए निर्माण के लिए धन भी दिया। इसके व्याख्या में कह रहा है दोस्तों कि रणजीत सिंह ने तोपखाने पर अधिक बल दिया और लाहौर अमृतसर में तोपें तथा गोले और बारूद बनाने के कारखाने लगवाए और आमेर के सवाई जय सिंह ने यून यूक्लिड के रेखागणित तत्वों को संस्कृत में अनुवाद कराया और सवाई जय सिंह ने जयपुर, दिल्ली, बनारस आदि नगरों में पांच वैधशालाएं भी बनवाई। tipu sultan ने श्रृंगेरी मंदिर में शारदा देवी की मूर्ति के लिए निर्माण के लिए धन भी दिया। जबकि बंगाल के राजस्व कृषि पद्धति प्रारंभ करने का श्रेय जो है अली मर्दान खान को नहीं बल्कि मुर्शिद कुली खान को है। जो यहाँ के मुर्शिद कुली खान देखे दोस्तों तो एक बंगाल का गवर्नर था यानी सूबेदार था, उन्हीं ने शुरू किया था, न कि आपका अली मर्दान खान ने किया था। चलिए लास्ट प्रश्न देखते हैं क्या है दोस्तों। लास्ट प्रश्न में बढ़ गए। प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। ऑप्शन ए में कह रहा है दोस्तों कि पानीपत के तृतीय युद्ध में अहमद शाह अब्दाली ने इब्राहिम लोदी को पराजित किया। दूसरा में कह रहा है दोस्तों कि तृतीय आंग्ल Mysore युद्ध में tipu sultan की मृत्यु हुई। और यहाँ पर तीसरा कह रहा है कि प्लासी युद्ध में सिराजुद्दौला की पराजय के लिए मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर षड्यंत्र रचा। नीचे कह रहा है कि उपरोक्त कथन में से कौन सा कथन जो है वो सही है। तो आप अगर अच्छे से पढ़े होंगे दो वीडियो दोस्तों तो आपको क्वेश्चन बन गया होगा कि इसका आंसर जो है केवल आपका बी सही होगा, यानी कि ऑप्शन केवल तीन, यानी प्लासी युद्ध में देखें तो सिराजुद्दौला को पराजय के लिए मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर षड्यंत्र रचा। और मीर जाफर को यहाँ पर देखें दोस्तों तो ये बोल करके लालच दिया था अंग्रेजों लोगों ने कि आपको अगला राजा बना देंगे। जबकि पानीपत के युद्ध में मराठा यहाँ पर देखिए तो हार हुआ था दोस्तों, और tipu sultan की मृत्यु जो होता है वो चतुर्थ आंग्ल Mysore युद्ध में हुआ था। चलिए इसकी व्याख्या को देखिए, आपको और क्लियर हो जाएगा। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ बहुत इंपॉर्टेंट डेट है, याद रखिएगा। चौदह जनवरी सत्रह सौ इकसठ को पानीपत की तीसरी लड़ाई में अहमद शाह अब्दाली ने सदाशिवराव भाऊ के नेतृत्व वाली मराठा सेना को बुरी तरह परास्त किया था। और जे एन सरकार के अनुसार महाराष्ट्र में संभवतः ही कोई ऐसा परिवार नहीं होगा जिसने कोई न कोई संबंधी को न खोया हो तथा कुछ परिवारों का तो सर्वनाश ही हो गया। यानी कि जे एन सरकार जो इतिहासकार हैं उन्होंने ये लिखा था, टिप्पणी की थी कि मराठा परिवार में यानी पूरे मद्रास में देखा जाए तो कोई ऐसा परिवार नहीं बचा था जिन्होंने कोई अपना सगा संबंधी को ना खोया होगा। इतना भयानक जो त्राहिमाम युद्ध हुआ था पानीपत का तृतीय युद्ध। और यह हुआ था दोस्तों अहमद शाह अब्दाली ने मराठाओं के बीच लड़ा गया था, जिसमें सदाशिव भाऊ के नेतृत्व में मराठा जो सेना थे वो परास्त हुआ था। इसके बाद आगे बढ़ते हैं तो अगला करा था दोस्तों कि सत्रह सौ नब्बे से बानवे में हुए तीसरे आंग्ल Mysore युद्ध में tipu sultan केवल पराजित हुआ था, उसकी मृत्यु नहीं हुई थी। और श्रीरंगपट्टनम की संधि से युद्ध जो है विराम यानी संपन्न हुआ था, यानी समाप्त हुआ था।
tipu sultan की मृत्यु जो है सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में चतुर्थ आंग्ल Mysore युद्ध में हुई थी। और प्लासी युद्ध जो हुआ था सत्रह सौ सत्तावन में मीर जाफर ने अंग्रेजों से मिलकर सिराजुद्दौला को विरुद्ध जो है षड्यंत्र रचा था और अन्य षड्यंत्रकारियों में थे आपका साहूकार जगत सेठ, राय दुर्लभ तथा अमीर चंद प्रमुख थे। अतः केवल तीसरा कथन जो है वो सत्य होगा। तो इस तरह से दोस्तों आपका जो क्वेश्चन था दोस्तों पंजाब राज्य से संबंधित और आपके Mysore राज्य से संबंधित, यानी पंजाब और Mysore दोनों से संबंधित ऑब्जेक्टिव प्रश्न जो दिए थे आपको समझ में आया होगा, बाईस प्रश्न थे। अगला जो टॉपिक होगा दोस्तों वो गवर्नर, गवर्नर जनरल और वायसराय से संबंधित होगा, जिसमें लगभग एक सौ पाँच छः प्रश्न हैं, तो यानी कि एक सौ दस आसपास के प्रश्न हैं, उसको हम लोग सॉल्व करेंगे, जो काफ़ी उसमें एक घंटा समय देना पड़ेगा। तो उसको अगले वीडियो में लेकर के आ रहा हूं। तब तक के लिए आप इस वीडियो को देखिए और एंजॉय कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा होगा तो अपने दोस्तों को शेयर जरूर करेंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में।